Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। बहुत दिनों से डिमांड आई थी सर जनवरी मंथ कंप्लीट हो गया है तो उसकी current affairs एक सिंगल लेक्चर में पूरी कंप्लीट january 2023 की current affairs लेके आइए, तो वो लेक्चर आपके सामने आ गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं january 2023 में क्या-क्या चीज़ न्यूज़ में थी। इसके बाद आपको और कोई भी लेक्चर देखने की जरूरत नहीं है january current affairs के लिए। ओके, सो let's start. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं और आपको पता होगा जनवरी मंथ में इस बार रिपब्लिक डे मनाया गया, तो रिपब्लिक डे पे डिस्कशन है। रिपब्लिक डे 2023 सेलिब्रेट किया गया, उसके कुछ क्वेश्चंस बनते हैं current affairs के, जैसे कि कौन से नंबर का रिपब्लिक डे था, seventy fourth. Okay, remember. Theme क्या थी इस बार की, that is जन भागीदारी, ये आपको याद रखना है। और चीफ गेस्ट, हमने किसको चीफ गेस्ट बुलाया था अपने रिपब्लिक डे में, उनका नाम आपको याद रखना है। इजिप्ट के प्राइम प्रेसिडेंट है जिनका नाम आपको याद रखना है Abdel Al Sisi. Remember, so Abdel Al Sisi के नाम से आप याद कर सकते हो कि ये हमारे कौन थे, चीफ गेस्ट थे इस बार के रिपब्लिक डे में। ओके, रिपब्लिक डे की बात करें तो इस बार रिपब्लिक डे में अगर देखें कौन सी, जैसे आपको देखो बहुत सी झांकियाँ निकलती हैं, ठीक है, बहुत से कंटीजेंट्स मार्चिंग निकलती है, तो उसमें रैंक वन पर कौन था, तो बेस्ट स्टेट जिसने जीता है ये अवार्ड, याद रखिएगा, उसमें है उत्तराखंड। ओके, बट याद रखिएगा ये जो है जजेस के अकॉर्डिंग आया है, जबकि वोटिंग के according my government dot in voting के अकॉर्डिंग गुजरात ने इस अवार्ड को जीता है। जबकि best tableau, remember ministry of departments की अगर बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने जीता है अकॉर्डिंग टू जज। और ऑनलाइन अगर हम देखें जाए तो C A P F, that is जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती है, उसने अवार्ड जीता है। तो अवार्ड मेरा मानना है उत्तराखंड वाला क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है, कोई न्यूज़ में भी ये था। ओके, फिर जब रिपब्लिक डे कंप्लीट होता है, मतलब जब एंड होता है रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन, तो एक और चीज़ ऑर्गेनाइज होती है, आपने सुना होगा, that is beating retreat ceremony. आपसे पूछा जाता है बीटिंग द रिट्रीट सेरेमनी जो है वो कब सेलिब्रेट की जाती है, that is twenty ninth of January, remember. और ये क्या बताता है, ये बताता है रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन जो है वो खत्म हो जाता है। ओके, तो ये रिपब्लिक डे जो कि इस बार का बड़ा इंपॉर्टेंट था, current affairs में आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। आगे अगर इस मंथ की current अफेयर डिस्कस करें तो मैं आपको सेक्शन वाइज डिस्कस करता हूं। सबसे पहले इकोनॉमिक्स में क्या चीज़ें न्यूज़ में थी वो डिस्कस कर लेता हूं। देखिए, एक स्कीम हुआ करती थी, that is new integrated food security scheme. Okay, government अब इसका नाम चेंज कर दिया है, अब इसका नया नाम हो गया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। ठीक है, पहली बात इस स्कीम का नाम चेंज हो चुका है। और सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंदर सरकार क्या करती है, फ्री में, रिमेंबर, फ्री में फूड ग्रेन्स देती है किनको, गरीबों को, जो अंत्योदय अन्न योजना और प्राइमरी हाउस होल्ड्स है, मतलब जो गरीब लोग हैं, रिमेंबर, उनको सरकार फ्री फूड देगी। और सरकार ने बोला इस स्कीम के अंदर सरकार एक साल और लोगों को फ्री में खाना प्रोवाइड करने वाली है। अब सबको नहीं करेगी ऑफकोर्स, जो इस अंत्योदय अन्न योजना और प्राइमरी हाउस होल्ड्स के अंदर आते हैं उनको प्रोवाइड करेगी। और ये एक जनवरी से गवर्नमेंट ने रोल आउट कर दिया और अगले एक साल तक गवर्नमेंट इसको वापस फूड प्रोवाइड करेगी। कोविड में भी आपने सुना होगा 28 मंथ के लिए, 28 मंथ्स के लिए गवर्नमेंट ने फ्री में फूड प्रोवाइड किया था। ओके, बट ये भी याद रखना है कि new integrated food security scheme का नाम चेंज हो गया है। ठीक है, चलिए आगे अगर देखा जाए तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट। पूछा जाता है रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, करेक्ट आंसर है वर्ल्ड बैंक। ओके, इसने बताया है कि इंडिया का जो इकोनॉमिक ग्रोथ होने वाली है इस बार फ्यूचर में जो प्रॉस्पेक्ट है 2023 से 2024 में, वो होगी 6.6%। तो याद रखना है इसके अकॉर्डिंग 6.6% इन्होंने एक्सपेक्ट किया है। बट क्वेश्चन ये आ सकता है कि global economic prospect report publish कौन करता है, तो correct answer that is World Bank. Okay, और Economic Survey और बजट मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहां से आप पूरा बजट और Economic Survey दे, सर्वे देख लीजिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली रिमेंबर इनॉग्रेट किया है इस समिट में, मैंने भी अटेंड किया था, that is global investor summit जो इंदौर मध्य प्रदेश में हुई, रिमेंबर, ठीक है। तो ये उन्होंने वर्चुअली इस समिट को इनॉग्रेट किया था। तो पूछा जाता है ग्लोबल इन्वेस्टर समिट कहाँ हुई है, तो करेक्ट आंसर है that is Indore Madhya Pradesh. Okay, next है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 रैंकिंग पूछी जाती है किस कंट्री का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट है, तो रैंक वन पे जापान है, रैंक टू पे सिंगापुर और साउथ कोरिया दोनों ही शेयर्ड कर रहे हैं। इंडिया की रैंक आपसे पूछी जाएगी तो इंडिया की रैंक आपका रखना है एट्टी फिफ्थ है। ओके, और सबसे बॉटम में Afghanistan, that is not important कि सबसे बॉटम में कौन है, बट इंडिया की रैंक इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है नो मोर पढ़ो Pradesh scheme for minority students. Actually scheme कौन सी थी, पढ़ो प्रदेश स्कीम, वो मैं आपको बताता हूँ। ये स्कीम पुरानी स्कीम है, 2006 की स्कीम है, बट गवर्नमेंट ने अब स्कीम को बंद कर दिया है। इस स्कीम के अंदर मैं बताऊं, याद रखिएगा जो माइनॉरिटी स्टूडेंट्स होते थे, ठीक है, वो अगर विदेश जाते थे, मतलब फॉरेन जाते थे पढ़ने के लिए, तो उनको गवर्नमेंट क्या करती थी, जो एजुकेशन लोन देती थी उसमें गवर्नमेंट इंटरेस्ट में सब्सिडी देती थी, मतलब आपको इंटरेस्ट फ्री एक तरीके से आपको एजुकेशन लोन मिलता था, आप बाहर जाकर पढ़ सकते थे। ओके, अब सरकार ने ये वो स्कीम सिर्फ माइनॉरिटीज़ के लिए थी, अब सरकार ने वो स्कीम बंद कर दी है, रिमेंबर। तो माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर आपको पता होगा स्मृति ईरानी है, और ये स्कीम जो है पढ़ो प्रदेश स्कीम, अब right now it is no more, मतलब इसको हटा दिया गया, बंद कर दिया गया, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है भारत प्रवाह, ठीक है, इंडिया अलोंग इट्स शोर्स, ये है क्या? भारत प्रवाह पूछा जाएगा किस मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है? ये इनिशिएटिव है ministry of port shipping and waterway. आपने सुना होगा सर्बानंद सोनोवाल इसके मिनिस्टर है, तो ये स्कीम किससे रिलेटेड है? नाम से पता चल रहा है अगर पोर्ट शिपिंग से रिलेटेड है तो ये आपको याद रखना है ये स्कीम क्या करेगी, मतलब ये जो सरकार ने स्टार्ट किया है, मिनिस्ट्री ने स्टार्ट किया है, ये है क्या? It will highlight the challenges, issues and future goals of maritime sector. तो मैरीटाइम सेक्टर के रिगार्डिंग जो चैलेंजेस हैं, जो इश्यूज हैं, जो फ्यूचर गोल्स हैं, उसको ये रिफ्लेक्ट करेगी, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट उड़ीसा की बात करते हैं। उड़ीसा ने एक अवार्ड जीता है वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023, और ये अवार्ड मिला उसको जगा मिशन के लिए। ये जागा मिशन था क्या, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये एक तरीके से मिशन था to empowering the lives of slum dwellers. याद रखिएगा जो स्लम में लोग रहते हैं, स्लम ड्वेलर्स होते हैं, उनकी लाइफ को एम्पावर करने के लिए उड़ीसा गवर्नमेंट की ये स्कीम थी और इसको ये अवार्ड भी मिला है। तो पूछा सकता है आपसे ये जगह मिशन किस स्टेट की स्कीम थी। ओके, नेक्स्ट है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम लॉन्च की गई है, that is chief minister residential land right scheme. ठीक है, हिंदी में बोला जाए तो मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना। ओके, ये स्कीम है क्या? देखिए जो गरीब लोग हैं, ठीक है, जो पुअर पीपल हैं, उनको एक तरीके से सरकार फ्री प्लॉट्स प्रोवाइड कर रही है जिसमें वो अपना घर बना सके। तो पुअर लिविंग जो उनकी होती है, उनके पास घर नहीं होते हैं, तो उनको एक तरीके से प्लॉट गिफ्ट किए जा रहे हैं। ओके, सो ये स्कीम है, मध्य प्रदेश में स्टार्ट की गई है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, पीयूष गोयल की मैं बात करूं, आपको पता होगा कैबिनेट में वो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं। उनकी स्कीम है, याद रखिएगा, दैट इज मार्ग पोर्टल। उन्होंने स्कीम नहीं, सॉरी, पोर्टल लॉन्च किया, दैट इज मार्ग पोर्टल। ये पोर्टल किसके लिए? स्टार्टअप मेंटर्स, याद रखिए स्टार्टअप के मेंटरशिप के लिए पोर्टल है। मैं आपको बताऊं ये है क्या, इसमें क्या होगा, आपको गाइडेंस मिलेगी, सपोर्ट मिलेगा कि आप अपने स्टार्टअप को किस तरह आगे मूव कर सकते हैं, लाइफ साइकिल में किस तरह आगे ले जा सकते हैं। उसके लिए एक मार्ग पोर्टल जो है वो लॉन्च किया गया है by ministry of commerce, that is by Piyush Goyal. Okay, next बात करते हैं world economic forum summit, fifty third world economic forum summit हुई है जो डावोस स्विट्जरलैंड में होती है हमेशा। रिमेंबर, थीम थी cooperation in the fragmented world. तो थीम याद रखना है। World economic forum summit I hope सबको पता होगा, डावोस में होती है, जो कि इंपॉर्टेंट प्लेस है स्विट्जरलैंड की। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, एक प्रोग्राम है, पूछा जाता है स्मार्ट प्रोग्राम, ये किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है for Ayurveda professionals to boost R and D in Ayurveda in the country. So Ayurveda की आर एंड डी को बूस्ट करने के लिए स्मार्ट प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। तो पूछा जाता है smart program is related to, देखिए जिस तरह क्वेश्चंस आएंगे मैं उस तरह ही आपको पढ़ा रहा हूँ, फालतू की आपको चीज़ें एड ऑन नहीं करा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी current affairs होती है, तो जो इंपॉर्टेंट है वो आपको याद रखना है। ठीक है, तो पूछा जाता है स्मार्ट प्रोग्राम किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट ये इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। First all India state minister conference on water, water पे कॉन्फ्रेंस हुई है जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, गजेंद्र आपने सुना होगा शेखावत जो है वो अभी मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति शक्ति के मिनिस्टर हैं, उन्होंने कॉन्फ्रेंस ली और ये कॉन्फ्रेंस हुई है भोपाल में। और इस बार की थीम थी वाटर, थीम जो थी water vision at the rate that is twenty forty seven. Twenty forty seven आपको पता होगा अमृत काल का जो टाइम पीरियड है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट अगेन मैं मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग की बात करता हूँ, उनका एक इंपॉर्टेंट पोर्टल लॉन्च हुआ है, लॉन्च हुआ है that is national logistic portal. ये पोर्टल लॉन्च किया है यूनियन मिनिस्टर जो पोर्ट्स और शिपिंग के हैं, मैंने अभी बताया सोनावाल जो है उन्होंने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है याद रखिएगा, ये एक तरीके से सिंगल विंडो लॉजिस्टिक पोर्टल है, जिससे क्या होगा आपका जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है उसको रिड्यूस करने के लिए, ठीक है, कभी भी आप कोई चीज़ ट्रांसफर करते हैं आपको बहुत लॉजिस्टिक्स लगते हैं, उसको रिड्यूस करने के लिए कॉस्ट आपका बढ़े ना, उसके लिए पोर्टल लॉन्च किया है। ओके, तो बस इतना याद रखना है पोर्टल किससे रिलेटेड है, किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया, दैट इज सफिशिएंट. ओके, आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्या जनवरी मंथ में current affairs से रिलेटेड न्यूज में था। ये सबने सुना होगा गंगा विलास क्रूज। ओके, बड़ी इंपॉर्टेंट क्रूज है, क्वेश्चन कैसे फ्रेम किए जाएंगे। देखिए जो क्रूज है पहले तो बता दूं वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज है, गंगा रिवर पे क्रूज चल रही है आपको पता होगा, जो कि वाराणसी से स्टार्ट हुई है और ये जाएगी कहां तक, असम में डिब्रूगढ़ तक, रिमेंबर। सो असम के डिब्रूगढ़ तक जाएगी और बीच में कंट्री से भी पास होगी, दैट इज बांग्लादेश। ओके, ये आपको याद रखना है। और स्टेट्स की अगर बात करूं तो फाइव स्टेट से पास हो रही है cruise, that is UP, Bihar, Jharkhand, Kolkata, मतलब दैट इज कैलकाटा रिमेंबर, और अब दैट इज कोलकाता मतलब वेस्ट बंगाल एंड असम रिमेंबर। और एक स्टेट से भी, एक कंट्री से भी पास हो रही है दैट इज बांग्लादेश, तो ढाका से भी ये पास हो रही है, ठीक है। करीबन 3200 किलोमीटर ट्रैवल करने वाली है, बहुत से रिवर सिस्टम को कवर करेगी, 5 स्टेट्स को कवर करेगी। तो आपको याद रखना वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट क्रूज है जिसका नाम क्या है, गंगा विलास क्रूज। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है आपसे नीलकुंज, रिमेंबर ये इंपॉर्टेंट ट्री है रिमेंबर, जो कि एंडेमिक है, मतलब सिर्फ यहीं पर मिलता है, that is at Western Ghats. अभी इसको एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने प्रोटेक्टेड प्लांट्स के अंदर रख दिया है, तो पूछा सकता है आपसे ये कहाँ पर एंडेमिक है, तो आंसर याद रखिए that is Western Ghats. Okay, next ये अभी रिसेंटली जो प्रोजेक्ट है न्यूज में था, that is what, that is Kalasa Banduri project, Karnataka का है। डेफिसिट कहीं पर पानी है और कहीं पर एक्स्ट्रा वाटर है, तो जो एक्स्ट्रा वाटर है वहाँ से डेफिसिट की अगर ले जा रहे हैं जिससे कि जो ड्रॉट की कंडीशन है कर्नाटका में वो कम हो सके। तो ये एक्चुअली एक डैम है जो डिजाइन किया जा रहा है जिससे वाटर को डाइवर्ट किया जाएगा, कहाँ से, महादेव बेसिन से, ठीक है, कहाँ पर, to the deficit basin of Malaprabha river. तो मालाप्रभा में जहाँ पानी की कमी है, वहाँ पर सूखा पड़ रहा है, ड्रॉट आ रहा है, तो वहाँ से पानी को यहाँ पर ट्रांसफर किया जाएगा। ये अभी न्यूज़ में भी चल रहा है, तो पूछा सकता है ये आपसे कि कालसा बंदूरी प्रोजेक्ट तो कहाँ के स्टेट का है, तो आंसर वुड बी कर्नाटका। के से के आप याद कर सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दैट इज इंपॉर्टेंट है श्योम ब्रिज, अभी इसका इनॉग्रेशन किया है राजनाथ सिंह हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने। पूछा सकता है ये ब्रिज कहाँ पर है, it is build by B R O, border road organisation, और ये ब्रिज है आपका अरुणाचल प्रदेश में। ओके, तो हमारे आर्मी के लिए बड़ा हेल्पफुल है ब्रिज, तो इसलिए न्यूज़ में। ओके, नेक्स्ट है, अभी आपको पता होगा नमीबिया से हमने बहुत सारे चीता जो हैं वो कुनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में लाए गए। अभी गवर्नमेंट ने फिर से एक एग्रीमेंट साइन किया है कि अगले 10 सालों में, मतलब अगले एक डिकेड में गवर्नमेंट करीबन 100 चीता लाने वाली है। किस कंट्री से, साउथ अफ्रीका से। तो याद रखिए इस बार नमीबिया नहीं है, इस बार साउथ अफ्रीका है। वहां से हम 100 से ज़्यादा 100 चीता लाएंगे अगले 10 सालों में। ओके, नेक्स्ट अब डिस्कस करते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन। ओके, जो साइंस एंड टेक में current affairs में न्यूज़ में था। ओके, सबसे पहले है यूरोपियन यूनियन लॉन्च करने वाली है अपना जूस स्पेसक्राफ्ट। पूछा जाता है ये जूस स्पेसक्राफ्ट कहाँ के लिए है। ये स्पेसक्राफ्ट लॉन्च होगा अप्रैल 2023 में और इसको स्टडी करने के लिए भेजा जा रहा है किसके, द मून्स ऑफ जुपिटर, जो जुपिटर के मून्स हैं उसकी स्टडी करने के लिए जूस स्पेसक्राफ्ट भेजा भेजा जा रहा है। By whom, not by NASA, not by ISRO, by whom, that is by European Union. Okay, आगे बात करते हैं इसरो का जो शुक्रयान मिशन है, जो आपको पता होगा हम वीनस पे अपना मिशन भेज रहे थे, उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। पहले 2025 में जाने वाला था, अभी मिशन को शिफ्ट कर दिया गया है 2031 में। ओके, तो याद रखना। नेक्स्ट अगर बात करूं इंडिया ने कमिट किया है कि वो एलिमिनेट करेगा लिम्फेटिक फिलारिसिस, याद रखिएगा डिसीज जो है 2027 तक। तो टारगेट याद रखना है कब तक इंडिया एलिमिनेट करेगा, ठीक है। जैसे मैंने लास्ट current affairs में आपको बताया था टीबी का एलिमिनेशन, वैसे इसका भी एलिमिनेशन आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, इंडिया रेलवे ने, इंडियन रेलवे ने डिसाइड किया है कि वो 35 हाइड्रोजन ट्रेन रन करेगा अंडर एक मिशन है हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज मिशन। अब ये है क्या बता दूं, देखिए हाइड्रोजन ट्रेन्स का आजकल बहुत ज़माना है, ठीक है। तो चाइना आपको पता होगा हाइड्रोजन ट्रेन्स रन कर रहा है, ठीक है, पहला एशियन कंट्री जो हाइड्रोजन ट्रेन्स पे वर्क कर रहा है। सो इंडिया ने हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज प्लान में ये डिसाइड किया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने कि वो हाइड्रोजन ट्रेन रन करेगा कहाँ पर, याद रखिए हेरिटेज लाइंस में, मतलब जो हेरिटेज कनेक्शन है वहाँ पर हाइड्रोजन ट्रेन्स रन की जाएंगी। तो उसके अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट ने डिसाइड किया हम इतनी हाइड्रोजन ट्रेन्स रन करने वाले हैं, जो कि अच्छी बात है, ग्रीन एनर्जी का एक बहुत अच्छा स्टेप भी है। नेक्स्ट, इसरो अपना एक मिशन लॉन्च करने वाला है, that is Aditya L one mission, जो कि आपको पता होगा to exploration of sun, sun की एक्सप्लोरेशन के लिए लॉन्च किया जाएगा और इसको लॉन्च किया जा रहा है 2023 में। तो अभी ये भी जनवरी में न्यूज़ में था। ओके, अब हम बात करते हैं अगले सेक्शन में जो कि अगेन इंपॉर्टेंट है, स्पोर्ट्स का सेक्शन। तो january 2023 में स्पोर्ट्स में क्या चीज़ें न्यूज़ में थी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट जनवरी में जो हो रहा था वो था हमारा, याद रखिए, हॉकी वर्ल्ड कप, जो कि इंडिया में हो रहा था। सो अगर मैं मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 की बात करूं, फिफ्टींथ एडिशन था रिमेंबर, और इसको जीता है टाइटल, किसने जीता है, जर्मनी ने, और जर्मनी का थर्ड टाइटल है। जर्मनी ने हराया है बेल्जियम को जो रनर अप रही है, ब्रॉन्ज मिला है नीदरलैंड को। इंडिया की रैंक बहुत पीछे रही, that is at ninth rank रही। और आपको बताओ उड़ीसा में ये वर्ल्ड कप जो हो रहा था, हॉकी का वर्ल्ड कप, भुवनेश्वर और राउरकेला में ये वर्ल्ड कप हो रहा था। और क्या इंडिया आज तक हॉकी वर्ल्ड कप जीती है? बिल्कुल जीती है। 1975 में याद रखिएगा हमने मलेशिया में पाकिस्तान को हरा के हॉकी वर्ल्ड कप इंडिया एक बार जीत चुकी है। ओके, बट इस बार किसने जीता आपको याद रखें, दैट इज एट जर्मनी ने जीता है। नेक्स्ट क्रिकेट की मैं बात करता हूं तो क्रिकेट के एक फेमस प्लेयर हैं जो सबसे यंगेस्ट क्रिकेटर बन गए, जिन्होंने 200 रन मार दिए हैं, जिनका नाम है, याद रखिएगा, शुभमन गिल। रिमेंबर 208 रन बनाए इन्होंने ओडीआई में, रिमेंबर वनडे क्रिकेट में 50 ओवर्स के मैच में, और न्यूजीलैंड के खिलाफ इन्होंने ये रन बनाए हैं। ओके, नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, वुमेन आईपीएल स्टार्ट हो रहा है इंडिया में, बड़ी बात है क्योंकि इसमें टोटल 5 टीम्स होने वाली हैं। किन लोगों ने टीम्स खरीदी मैं बता देता हूं आपको। टीम्स खरीदी अहमदाबाद ने, मुंबई ने, बैंगलोर ने, दिल्ली ने और लखनऊ ने। ओके, तो ऐसे 5 लोगों ने 5 अलग अलग सिटी से टीम्स खरीदी गई हैं। और मीडिया राइट्स किसको मिला ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है वुमेन्स का। वाईकॉम 18 को ये मीडिया राइट्स मिले एट 951 करोड़ में, ये उनको राइट्स मिले। तो पूछा जा सकता है आपसे वुमेन आईपीएल में कितनी टीम्स हैं, 5 हैं, किसको मिला है राइट्स वो भी आपको याद रखना है। Next, Hyderabad first ever Formula E world championship race जो 2023 में होने वाला है वो कौन होस्ट करेगा, वो होस्ट करेगा हैदराबाद। रिमेंबर, सो पूछ सकते हैं कि इस बार की जो आपको फार्मूला 1 की रेसिंग आपको पता होगा उसकी जो इस बार चैंपियनशिप कर रहा है वो है हैदराबाद। ओके, नेक्स्ट है मिथाली राज, इसलिए मैंने क्वेश्चन लिख दिया, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ी फेमस प्लेयर रही हैं। ये पहली फीमेल क्रिकेटर हैं जिनको खेल रत्न अवार्ड मिला है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा सकता है कि पहली फीमेल क्रिकेटर जिनको खेल रत्न मिला, तो याद रखिए मिथाली राज। ऑफकोर्स जनवरी का current affairs नहीं था, बट ये क्वेश्चन बहुत बार मैंने देखा है, इसलिए मैंने कवर कर दिया है। नेक्स्ट जनवरी में आपको पता होगा अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 कंप्लीट हुए और किसने जीता? मेंस सिंगल बहुत आसान है, नोवाक जोकोविच, जो कि उनका टेंथ मेंस सिंगल टाइटल है, ऑस्ट्रेलियन ओपन उन्होंने जीता। ओके, और अगर मैं वुमेन की बात करूं तो वुमेन थोड़ी सी याद रखिएगा, आपको याद रखना पड़ेगा, नाम क्या है, अरियान सबलेंका, रिमेंबर जो बेलारूस से हैं, उनका पहला ये टाइटल है, ठीक है, याद रखना आपको, उन्होंने ये टाइटल जीता है। जो टेनिस का गेम है ऑस्ट्रेलिया ओपन जो बहुत फेमस है, याद रखना आपको किसने जीता है। ओके, नेक्स्ट इंडियन ने नहीं जीता, इसलिए हम मिक्स डबल वगैरह नहीं देखते, इंडिया ने जीता नहीं है, इंडिया के किसी प्लेयर ने नहीं जीता अभी ये वाला जो हुआ है। अब रिसेंटली सुना होगा आपने आईसीसी का 2020 अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ और इंडिया की वुमेन्स ने इसको जीत लिया है और ये फर्स्ट टाइम हुआ था रिमेंबर, और इंग्लैंड के साथ फाइनल था, इंडिया ने इसको जीत लिया और ये हो रहा था साउथ अफ्रीका में। टोटल 16 टीम थी, 16 टीम्स थी और इंडिया ने इस वर्ल्ड कप को अंडर 19 वुमेन्स वर्ल्ड कप को 2020 का जीत लिया, जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स इवेंट जो फ्यूचर में आगे होने वाले हैं उनको भी याद रखिएगा, जैसे 2024 समर ओलंपिक्स जो है वो पेरिस फ्रांस में होंगे। 2026 का फीफा वर्ल्ड कप जो है वो यूएसए मैक्सिको कनाडा में होंगे रिमेंबर। 2026 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स है वो विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होंगे। ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 मेंस की मैं बात कर रहा हूँ वो इंडिया में होने वाला है। और 2020 वर्ल्ड कप, ये तो 50-50 वर्ल्ड कप था, ओडीआई क्रिकेट वर्ल्ड कप था, और 2020 वर्ल्ड कप में बात करूं जो 2024 में होने वाला है मेंस की मैं बात कर रहा हूं वो होने वाला है यूएस एंड वेस्ट इंडीज में। ओके, तो कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स है, कभी कभी पूछ लेता है इसलिए मैंने आपको बता दिया है। ओके, और अभी रिसेंटली आईसीसी ने अवार्ड्स घोषित किए हैं अपने मेंस के अवार्ड की मैं बात कर रहा हूं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे कि ICC men's cricketer of the year, women's के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो क्रिकेट को इतना देखती नहीं है, बट ये अवार्ड्स पूछ सकते हैं, मेरा मानना एग्जाम में आ सकता है क्योंकि लोग जनरली आंसर विराट कोहली लगा देते हैं, बट आंसर ऐसा नहीं है इस बार, याद रखिएगा। So men's cricketer of the year Babar Azam है पाकिस्तान के, men's ODI cricketer of the year भी बाबर आजम है जो पाकिस्तान के हैं। Men's 2020 cricketer of the year India से हैं सूर्य कुमार यादव, और men's test cricketer of the year जो है वो बेन स्टोक्स हैं जो कि इंग्लैंड के हैं। ओके, तो याद रखना आपको ये चारों अवार्ड आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, अब हम डिस्कस करते हैं जो भी current affairs है, एक बेसिक स्टैटिक current affairs जो न्यूज़ में रहती है, जनवरी में क्या-क्या न्यूज़ में था उसको डिस्कस कर लेते हैं। ओके, जैसे कि fourteenth edition of world spice congress, सीधा पूछा जाएगा वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस कहाँ हुई? आंसर है मुंबई महाराष्ट्र। ओके, स्पाइस से पता चला मसालों की मैं बात कर रहा हूं, सो उसको प्रमोट करना, इंटरनेशनल ट्रेड में मसालों को प्रमोट करना, उसके लिए कॉन्फ्रेंस हुई थी। ओके, याद रखना मुंबई महाराष्ट्र में हुई। नेक्स्ट रहमान रही, ये रिसेंटली इनकी डेथ भी हो गई है रिमेंबर, तो कश्मीरी के ग्रेट ट्वेंटी सेंचुरी के पोएट थे जिनकी डेथ हो गई, इनको ज्ञानपीठ अवार्ड भी मिल चुका है। तो पूछा जाता है रहमान रही किस इवेंट से रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है, तो पोएट थे। ओके, नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है एटीएथ गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 के विनर्स, और जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड जो न्यूज़ में चल रहा है वो है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग, जो मिला है नाटू नाटू सॉन्ग, जो आपने आर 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 मूवी देखी होगी उसके लिए ये फर्स्ट एशियन सॉन्ग है, फर्स्ट इंडियन तो है, एशियन सॉन्ग है जिसको ये अवार्ड मिलता है। और इसमें और भी अवार्ड्स दिए गए हैं, जैसे बेस्ट फिल्म मैं बताऊं सो द फ्लेबल मैन जो है उसको मिला है, बट आपको याद रखना है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग, क्योंकि ये पूछा जा सकता है आपसे। नेक्स्ट बात करते हैं, केरल जो है वो बन गया कंट्री का पहला डिजिटल बैंकिंग स्टेट, ठीक है। तो पहला डिजिटल बैंकिंग स्टेट कौन सा बना है, तो आंसर इज केरल। केरल एजुकेशन में भी आगे आप मार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट, इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल 2023 पूछा जाएगा ये काइट फेस्टिवल कहाँ हो रहा है, तो इसका ये हो चुका है ऑफकोर्स गुजरात में, अहमदाबाद में। तो रिमेंबर आंसर क्या होगा, दैट इज गुजरात, अहमदाबाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अब कुछ फेस्टिवल्स देख लेते हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो कोटा ट्राइब, ये ट्राइब कहाँ से बिलोंग करती है वो बताऊं। ये कोटा ट्राइब जो है दिस बिलोंग टू तमिलनाडु। पहला तो क्वेश्चन ये आपको पता होना चाहिए कोटा ट्राइब बिलोंग कहाँ से करती है। इनका एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है और बता दूं तमिलनाडु में भी आप देखेंगे जो नीलगिरी एरिया है, ठीक है, वहां से ट्राइब बिलोंग करती है। इनका फेस्टिवल है अयुनूर अमनूर फेस्टिवल। तो पूछा जाता है ये फेस्टिवल कौन सी ट्राइब सेलिब्रेट करती है, तो कोटा ट्राइब। कोटा ट्राइब कहाँ मिलती है, तमिलनाडु, नीलगिरी, याद रखिएगा। फेस्टिवल्स को हम डिटेल नहीं देखनी है आपको, बस याद रखना है कि ये फेस्टिवल कहाँ से बिलोंग करते हैं। जैसे कि मैंने बताया है जियांगरोंग कम्युनिटी जो है, ये भी याद करने की जरूरत नहीं है, उनका फेस्टिवल है गान नगाई, ठीक है। ये फेस्टिवल कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, आंसर है मणिपुर। ये सारे फेस्टिवल जनवरी में न्यूज़ में थे इसलिए मैं कवर कर रहा हूँ। ओके, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के सीएम है, उन्होंने ट्रेडिशनल फेस्टिवल याद रखिएगा चिरचिरा, ठीक है, ये फेस्टिवल रायपुर में सेलिब्रेट किया गया, ऑफकोर्स छत्तीसगढ़ में सेलिब्रेट किया गया। पूछा जाएगा चिरचिरा फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, आंसर वुड बी छत्तीसगढ़। ऐसे ही एक एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल है, ऑरेंज का फेस्टिवल है, पूछा जाएगा कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, आंसर है नागालैंड। तो जो जनवरी में न्यूज़ में थे वो सारे फेस्टिवल मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसे एक पंजाब का फेस्टिवल है माघी मेला, बड़ा इंपॉर्टेंट है, पंजाब में सेलिब्रेट किया जाता है। हिस्ट्री वगैरह देखने की मेरा मानना इतना ज़रूरत नहीं होती, बट बता देता हूँ उसका। 46 वॉरियर्स हैं जो कि मुगल से फाइट करते हुए उनकी डेथ हो जाती है 1705 में बैटल किदराना में, रिमेंबर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट इसमें ये क्योंकि पंजाब की जनरली हिस्टोरी हिस्ट्री भी पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने आपको बताया है। बट आपको याद रखना है कि बैटल जो है वो कहाँ पे हुई थी, फेस्टिवल कहाँ होता है, that is at Punjab. Okay, next है, नेक्स्ट है शशि थरूर की एक इंपॉर्टेंट बुक आई है, बता क्यों रहा हूँ कि बुक का नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, अंबेडकर अ लाइफ, रिमेंबर। तो पूछा जाता है अंबेडकर अ लाइफ रिसेंटली एक बुक है, किसने लॉन्च की है, तो आंसर वुड बी किसकी बुक है ये, तो शशि थरूर जी की है। ओके, नेक्स्ट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरा मानना है इससे क्वेश्चन आपको एग्जाम में डन है देखने को मिलेगा। वो क्या है, इंडियन साइंस कांग्रेस पूछा जाएगा, हंड्रेड एंड एट्थ इंडियन साइंस कांग्रेस की सबमिट थी, वो कहाँ पर हुई, ठीक है। पहले आंसर याद रखिए नागपुर, पहली बात नागपुर महाराष्ट्र में। और थीम भी याद रखिएगा science and technology for sustainable development with women empowerment. Okay, so theme भी याद रखना है। और कहाँ हुई नागपुर, देखिएगा बहुत सारे स्टेट सर्विसेज में, स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट है, ये बड़े इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो गई है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने खुद ट्विटर से, फेसबुक से हर जगह इनकी फोटो डाली है। इनका नाम है कैप्टन शिवा चौहान। ये पहली वुमेन ऑफिसर बन गई जिनको ऑपरेशनली डिप्लॉय किया है सियाचिन में, रिमेंबर। तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया है, इसलिए आपको याद रखना है, सीधा नाम आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। एक important indigenously mobile operating software है, ठीक है, जिसको बनाया है आईआईटी मद्रास ने। पूछा जाता है इसका नाम क्या है, that is भार ओएस सॉफ्टवेयर। याद रखिए भार ओएस सॉफ्टवेयर। पूछा जाता है किसका सॉफ्टवेयर है, तो आपको कह रहे हैं आईआईटी मद्रास ने सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है। ओके, नेक्स्ट आते हैं, ये जो मध्य प्रदेश के स्टूडेंट है उनके लिए अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, इंडिया का इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022 जिसको January 2023 में ऑर्गेनाइज किया गया, कहां पर? भोपाल में, मध्य प्रदेश में। और ज्वाइंटली दो मिनिस्ट्री थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस और ministry of science and technology ने मिलके, याद रखिएगा, इसको ऑर्गेनाइज किया। ओके, और थीम थी moving towards Amrit Kaal with science technology and innovation. तो पूछा जाएगा ये कहां पे हुआ, आपका रहना है भोपाल, मध्य प्रदेश। ओके, नेक्स्ट है केरल, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वुमेन एम्पावरमेंट के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है। देखिए केरल पहला ऐसा स्टेट बन गया जो मेंस्ट्रुअल और मैटरनिटी लीव देगा आपको हर स्टेट यूनिवर्सिटीज में। तो मेंस्ट्रुअल लीव भी आपको वुमेन्स को मिलेगी, लड़कियों को मिलेगी, जो कि बहुत अच्छा स्टेप है by the Kerala state. Okay, पहला स्टेट ऐसा बन गया है। अब कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज देख लेते हैं, जैसे एक्सरसाइज साइक्लोन 1, ये पूछा सकता है, इजिप्ट और इंडिया की है। देखिए इजिप्ट के प्रेसिडेंट भी इंडिया में आए थे, तो इंडिया और इजिप्ट की है, जो जैसलमेर राजस्थान में एक्सरसाइज हुई, रिमेंबर। और आपको ये याद रखना है जनवरी 14 जैन 2023 में ये एक्सरसाइज हुई, that is the first ever joint exercise between special forces of Indian army and Egyptian army. Okay, तो पूछा सकता है ये एक्सरसाइज कहाँ हुई, किन दो कंट्री के बीच में। एक है वरुणा 2029, 2023, ये एक्सरसाइज जो है 2023 में हुई, और ये एक्सरसाइज जो है अरेबियन सी में हुई। It's a naval exercise between which two countries, that is India and France. तो this is also very important. Okay, अभी जनवरी में एक्सरसाइज हुई थी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी ने, और वैसे मैंने सारी एक्सरसाइज ना ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ 2022 की एक एक कहाँ कहाँ हुई है, वो तो मैं जनवरी मंथ का डिस्कस कर रहा हूँ जो भी न्यूज़ में थी। ओके, एनसीईआरटी ने लॉन्च किया है इंडिया का पहला नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर जिसका नाम है परख। पूछा जाता है परख है क्या? देखिए आपको पता होगा हर स्टेट बोर्ड की अगर मैं बात करूं तो स्टेट्स में अलग अलग पास देखने को मिलता है, कहीं एमपी बोर्ड आसान है, यूपी बोर्ड डिफिकल्ट है, ऐसे लोग कहते हैं। तो उसमें एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए याद रखिए गाइडलाइंस वगैरह जो परख है वो बताता रहेगा हर स्टेट बोर्ड्स को, उसके लिए नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर जो है वो एनसीईआरटी ने लॉन्च किया है। ओके, नेक्स्ट बात करता हूँ, इंपॉर्टेंट पीएम है जो कि अब नहीं, अब जिन्होंने रिजाइन कर दिया है, उनका नाम आपने सुना होगा, that is Jacinda Ardern, remember, जो कि न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर थी। इनको रिप्लेस कर लिया, और किसने रिप्लेस किया है? क्रिस हिपकिंस ने। ये है क्रिस हिपकिंस और रिप्लेस किया है इनको, ये बहुत न्यूज़ में थी। ओके, न्यूजीलैंड में कोविड का अच्छा मैनेजमेंट इन्होंने किया था। नेक्स्ट, यूएन ने डेजिग्नेट किया है एक पर्सन अब्दुल रहमान मक्की को, जो कि एक ग्लोबल टेररिस्ट रिकॉग्नाइज किया है। इंडिया खुश है ऑफकोर्स कि पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट को रिकॉग्नाइज किया है, यूएन टेररिस्ट इनको डिक्लेयर किया है। ओके, यूएन ने टेररिस्ट डिक्लेयर किया है। नेक्स्ट है Yeti airlines flight number 691, news में सुना होगा, इसका क्रैश हो जाता है। ये काठमांडू से जो थी, या देखिए पोखरा नेपाल की ओर मूव कर रही थी और जब ये लैंड करने वाली थी उससे पहले ही इसका क्रैश हो जाता है। तो ये न्यूज़ में थी, एक डोमेस्टिक पैसेंजर फ्लाइट थी। ओके, इसमें करीबन 70-75 लोग की डेथ हुई है। ओके, नेक्स्ट है कोलम जो है, जो केरल का एक इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है, याद रखिएगा, पहला कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है। कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट का मतलब है यहाँ पर एम जो है to equip people to uphold constitutional values, लोग कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज को फॉलो करें, उसको देखते हुए कोलम जो है इंडिया का पहला कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बना है। ओके, नेक्स्ट अभी रिसेंटली एक पर्सन की डेथ होती है जो पॉलिटिक्स रिलेटेड है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद, मध्य प्रदेश से वो बिलोंग करते थे, पॉलिटिक्स उन्होंने बिहार में की, जिनका नाम है शरद यादव, अभी रिसेंटली इनकी डेथ हो गई है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है, है ना। नेक्स्ट बात करता हूँ बैटल ऑफ कोरेगांव भीमा, बड़ा इंपॉर्टेंट बैटल है, बैटल ऑफ कोरेगांव भीमा सुना होगा। ये बैटल एक्चुअली अभी इसकी एनिवर्सरी आई थी, टू हंड्रेड फिफ्थ एनिवर्सरी थी। ये इंपॉर्टेंट नहीं एनिवर्सरी क्या थी, बट याद रखिए कोरेगांव भीमा जो बैटल था, रिमेंबर फर्स्ट जनवरी 1818 में बैटल होता है, जिसमें पेशवा बाजीराव सेकंड और ब्रिटिश आर्मी की फाइट होती है, रिमेंबर। तो इस बैटल में आप डिटेल देख सकते हो, महाराष्ट्र में बैटल हुआ था, बट आपको याद रखना है ये बैटल कहाँ से बिलोंग करता है। ओके, इसके हम डिटेल्स मैंने प्रीवियस current affairs में पढ़ाई हुई है, बट बेसिक आपको इतना याद रखना है। देखिए एससीओ की तो इंडिया, आपको पता, सॉरी एससीओ बोलो, जी ट्वेंटी की तो इंडिया लीड कर ही रहा है, आपको पता है 2023 की जी ट्वेंटी समिट इंडिया में होने वाली है, बट इंडिया चेयरमैन बन गया वासेनार अरेंजमेंट का भी एक साल के लिए, याद रखिएगा January 2023 से हम एक साल के लिए इसका भी हम बन गए हैं चेयरमैन एक तरीके से, ठीक है। तो अब ये वासेनार एग्रीमेंट जिसको नहीं पता मैं बता दूं, इसमें इंडिया मेंबर बना था 2017 में और ये एग्रीमेंट तो 1996 से साइन हुआ है, ठीक है। इसमें टोटल मेंबर 42 हैं। एक्चुअली होता क्या है इसमें ये होता है कि इनका काम ये है कि लेट अस सपोज कोई दूसरी कंट्री, लेट अस सपोज मैं एग्जांपल देता हूँ पाकिस्तान का, ठीक है। पाकिस्तान कहती है भाई मुझे न्यूक्लियर का फ्यूल चाहिए क्योंकि भाई मुझे न्यूक्लियर एनर्जी बनानी है, बट आपको तुरंत शक होगा कि नहीं ये न्यूक्लियर एनर्जी नहीं, ये न्यूक्लियर बॉम्ब बनाएंगे, किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को हो सकता है वो न्यूक्लियर फ्यूल दे दें, ठीक है, क्योंकि डुअल यूज़ होता है, क्या कुछ कुछ प्रोडक्ट का डबल यूज़ हो सकता है, आप उससे बॉम्ब भी बना सकते हो, उससे आप एनर्जी भी बना सकते हो, तो ऐसे डुअल यूज़ प्रोडक्ट्स याद रखिएगा। और हो सकता है उन्होंने वेपन्स मांगे हों और वो वेपन्स किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को दे दें, तो ये भी गलत है। तो याद रखिए इसी को मॉनिटर करता है ये वासेनार अरेंजमेंट, रिमेंबर। और इंडिया इसका मेंबर है, इसका काम है कि एक्सपोर्ट कंट्रोल को रेगुलेट करना, रिमेंबर, जो कंट्रीज डिमांड करती है उनको चेक करना। तो वासेनार एग्रीमेंट का हम अभी रिसेंटली चेयरमैन बने हैं। ऐसे हम एक और ग्रुप के चेयरमैन बने हैं, that is Asian Pacific Postal Union के। इंडिया ने लीडरशिप हेड की है इसको, इंडिया इसका हेड बना है। January 2023 में हम इसके भी लीडर बन गए हैं, मतलब 2023 में इंडिया बहुत सारी चीज़ों का लीडर बन रहा है, रिमेंबर। इसका हेडक्वार्टर मैं बता दूं बैंकॉक में है, that is at Thailand. Okay, पोस्टल यूनियन से रिलेटेड है। Next, this is very important, young professional scheme पूछी जा सकती है, ये स्कीम किन दो कंट्रीज के बीच में है, इंडिया और यूके। ये स्कीम मैं आपको बताता हूं है क्या। देखिए इसमें क्या होगा, जो भी डिग्री होल्डर है इंडियन नेशनल्स जिनकी एज 18 साल से लेकर 30 इयर्स के बीच में है, ओके, वो चाहें तो वो याद रखिएगा they can live and work in Britain for up to 2 years. तो वो ब्रिटेन में जाकर याद रखिएगा रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, ओके, वर्क कर सकते हैं। तो ये यंग प्रोफेशनल स्कीम जो है इंडिया और यूके के बीच की स्कीम है। ओके, नेक्स्ट अभी रिसेंटली आप सुना होगा मिस यूनिवर्स 2022 डिक्लेयर हुआ january 2023 में, जो बनी आर बोनी गैब्रियल जो है यूएसए की है, ये बनी है हमारी मिस यूनिवर्स 2022। ओके, आपको पता होना चाहिए इंडिया का पहला मिस यूनिवर्स कौन था इंडिया के साइड से, सुष्मिता सेन 1984 में, और मिस वर्ल्ड इंडिया के साइड से 1966 में रीता फारिया थी। ओके, ये दो भी आपको पता होना चाहिए बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में। ओके, नेक्स्ट क्रोएशिया है जो कि इंपॉर्टेंट यूरोप की कंट्री है, यूरोप कॉन्टिनेंट की कंट्री है। इसे रिसेंटली याद रखिए जनवरी में फुल इंटीग्रेट हो गई है as a EU member. Okay, मतलब इन्होंने जो यूरो करेंसी है उसको अडॉप्ट कर लिया है और अब यूरो जोन जो है यूरो करेंसी अडॉप्ट करने वाली 20 कंट्रीज हो गई हैं। तो रिसेंटली इसने अडॉप्ट किया, पूछा जाता है रिसेंटली किस कंट्री ने अडॉप्ट किया है। ओके, दिनेश कुमार शुक्ला याद रखिएगा अभी रिसेंटली ये हेड बने हैं किसके, एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के जो हेड हैं वो शुक्ला जी हैं, ऐसे आपको याद रखना है। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ने मिथिली ठाकुर को बिहार का स्टेट आइकन याद रखिएगा अपॉइंट किया है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इलेक्शन कमीशन ने एक और मिशन लॉन्च किया, मिशन 929, 929 वोट, वोटिंग बूथ है याद रखिए त्रिपुरा में, तो वहां पे टर्नआउट बढ़ाने के लिए 90% तक टर्नआउट बढ़ाने के लिए ये इलेक्शन कमीशन ने अपना कैंपेन स्टार्ट किया है। ओके, नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया है Shyama Prasad Mukherjee National Institute of Water and Sanitation, और ये कहां पर है, कोलकाता में। रिमेंबर, सो वर्चुअली इनॉग्रेट किया है, आपको याद रखना है। प्राइम मिनिस्टर कोई भी चीज़ को इनॉग्रेट करते हैं या जाते हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाती है। ओके, नेक्स्ट आपको पता होगा एक मोपा एयरपोर्ट बना है जिसको प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट भी किया था, जो कि गोवा में बना है। ऑफकोर्स गोवा में बहुत ट्रैफिक है, उसको देखते हुए मोपा एयरपोर्ट बना है। अब उसका नाम जो है बदल के कर दिया गया है, मनोहर पारिकर जी के नाम पर उस मोपा एयरपोर्ट का नाम कर दिया गया है। ठीक है, तो अब तो आसान है, मनोहर पारिकर सबको पता है गोवा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट अमित शाह ने इनॉग्रेट किया है 120 feet tall polo statue in Manipur. Polo game आपने सुना होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट गेम है, ठीक है, उसी की स्टेच्यू जो है मणिपुर में इनॉग्रेट की गई है। मणिपुर में आपको बताऊं बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो पोलो गेम है कहते हैं मणिपुर से डराइव हुआ था, है ना, तो इसीलिए वहां पर उन्होंने इस इमेज को याद रखिएगा इनॉग्रेट किया है, जो कि नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी इमेज भी है। ओके, नेक्स्ट यूविन पोर्टल, पूछा जाता है ये पोर्टल किससे रिलेटेड है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। The portal related to registration and vaccination of pregnant women, तो registration of vaccination of pregnant women का ये पोर्टल है। ओके, नेक्स्ट है SCO, Shanghai cooperation organisation. क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एससीओ की जो समिट होने वाली 2023 में, ये होने वाली इंडिया में। इस बार की थीम भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, for a secure SCO, remember. और सिक्योर का फुल फॉर्म है सिक्योरिटी ऑफ सिटीजन्स, ई से है इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सी से है कनेक्टिविटी, यू से यूनिटी, आर से रिस्पेक्ट और ई से एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन। ये है सिक्योर का फुल फॉर्म, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और एससीओ फिल्म फेस्टिवल 2023 जनवरी का कहाँ हुआ है? मुंबई में हुआ है। फिल्म से याद रखना, मुंबई लगा देना आंसर, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट अदर समिट्स जो होने वाली हैं याद रखिएगा, जैसे कि साउथ अफ्रीका डरबन में इस बार की फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट 2023 होगी, याद रखिएगा, न्यूज में आएगी। कॉप की twenty eight summit 2023, that is United Nation climate change conference जो है वो होने वाली इस बार यूएई में। और जी ट्वेंटी की 2023 की समिट आप सबको पता है इंडिया में होने वाली है। तो तीन समिट्स इस बार न्यूज़ में रहेंगी, आपको याद रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं, जी ट्वेंटी की बात करते हैं। देखिए एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, जी ट्वेंटी की समिट तो इंडिया में होने वाली, बट बहुत सारी समिट आप देख रहे होंगे Y twenty, H twenty, B twenty, T twenty, ऐसे समिट्स अलग अलग जगह पे हो रही हैं। तो उनके ऑफकोर्स वो कुछ ना कुछ जी ट्वेंटी का ही छोटा छोटा सब पार्ट है, उनकी समिट्स हो रही है। इंडिया में थोड़ा सा माहौल बनाया जा रहा है क्योंकि बहुत बड़ी लीडरशिप मिली है इंडिया को, जैसे कि वाई ट्वेंटी समिट, ठीक है, ऑफकोर्स जी ट्वेंटी का ही सब पार्ट है, रिमेंबर। तो यू ट्वेंटी समिट ये अभी रिसेंटली गुवाहाटी में हुई, ठीक है। फिर G twenty environmental meeting, remember, ठीक है, ये बेंगलुरु में हुई। ओके, बी ट्वेंटी अगेन देखिए बिजनेस ट्वेंटी सब जी ट्वेंटी के अंदर, इंसेप्शन मीटिंग जो कि गांधीनगर में हुई। टी ट्वेंटी मीटिंग या मतलब थिंक ट्वेंटी मीटिंग ये भोपाल में हुई, रिमेंबर। मैं कह रहा हूँ सब जी ट्वेंटी की ही मीटिंग है जो हो रही है। सेक्रेटरिएट ऑफ साइंस ट्वेंटी मतलब एस ट्वेंटी मीटिंग जो कि आई I S C Bengaluru में हुई। फर्स्ट जी ट्वेंटी मीटिंग जो है वो पुदुचेरी से स्टार्ट हुई है, पुदुचेरी में हुई। उदयपुर में क्या हुई? First Sherpa meeting under India G twenty presidency, याद रखिएगा जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के अंदर उदयपुर में, रिमेंबर, ये शेरपा की मीटिंग हुई। और फर्स्ट जी ट्वेंटी एच मतलब जी ट्वेंटी नहीं एच ट्वेंटी मीटिंग मतलब हेल्थ रिलेटेड मीटिंग हुई जो कि तिरुवनंतपुरम केरल में हुई। ओके, तो आप देख रहे हैं ना इतनी सारी समिट जी ट्वेंटी से रिलेटेड हो रही हैं। मैंने सारी बता दी क्योंकि देखो ये सब न्यूज़ में चल रही हैं तो कंफ्यूज ना होना, ठीक है, इसलिए मैंने बता दिया है, ठीक है। ऐसी पद्मा अवार्ड्स का मैंने पूरा वीडियो बना रखा है, पद्मा अवार्ड्स आप लोगों ने देखा भी होगा, नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ। मैंने वहाँ पूरे पद्मा अवार्ड जो 2023 जैन में मिले हैं वो मैंने बता दिए हैं। टोटल अवार्ड्स आपको पता होगा 106 थे पद्मा अवार्ड्स, पद्म विभूषण 6, पद्म भूषण 9 और पद्मश्री 91। सारे पद्मा अवार्ड्स के वीडियो मैं बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाके पद्मा अवार्ड्स का वीडियो देख लेना। जैसे मैं एक अवार्ड की बात करता हूँ, पद्मा विभूषण की बात करता हूँ, सबसे बड़ा अवार्ड है, ठीक है, इन तीनों में याद रखिएगा। उसमें एक पर्सन है, उसमें मैंने बताया अभी पद्म विभूषण बात करूँ तो कितने लोग को मिला है, 6 लोग को मिला है। उन 6 में जैसे एक मुलायम सिंह यादव भी हैं, वैसे उसमें एक बालकृष्ण वित्तल दास दोषी हैं जिनकी डेथ हो चुकी है, इनका नाम है तो इनको पोस्टमसली अवार्ड मिला है, ठीक है, पद्म विभूषण 2023, क्योंकि पहले इंडियन आर्किटेक्ट थे जिनको प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज मिला था और उनकी डेथ हो चुकी है रिमेंबर, तो उनको पद्म विभूषण 2023 दिया गया है। बाकी सारी लिस्ट जो है पद्मा अवार्ड्स की वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दी है, पद्मा अवार्ड्स का वीडियो आप देख लेना। ओके, नेक्स्ट, इंडिया चाइना को सरपास कर चुका है most populous country in the world में, और ये बताया है वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू ने कि हमने अब चाइना की पॉपुलेशन को भी क्रॉस ओवर हम कर चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट, उत्तराखंड में क्या बन रहा है? एशिया का सेकेंड और कंट्री का पहला केबल सस्पेंशन ब्रिज जिसका नाम है बजरंग सेतु, जिसको ऋषिकेश में बनाया जा रहा है। ऋषिकेश में आपको लक्ष्मण झूला आपने सुना होगा, बट अभी उसमें थोड़े इश्यूज हैं क्योंकि बहुत पुराना है तो उसको हेरिटेज की तरह कंजर्व कर दिया गया है और नया बनाया जा रहा है, that is Bajrang Setu, remember. ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना, ऋषिकेश में ही उसी के पास में बन रहा है। ओके, नेक्स्ट, लुमिनियस ने बिल्ड कर रहा है इंडिया का पहला ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री, और ये कहाँ पे फैक्ट्री बनने वाली है? उत्तराखंड में। सीधा क्वेश्चन आएगा फैक्ट्री कहाँ बनने वाली है, answer would be Uttarakhand. Okay, third Interpol young global police leader programme, ये प्रोग्राम की मीटिंग हुई न्यू दिल्ली में और इसको ऑर्गेनाइज कौन करा था? CBI, central bureau of investigation. पूछा जाएगा कहां पे हुई तो answer would be New Delhi. किसने ऑर्गेनाइज की? Answer would be CBI. Okay, Nikhat Zareen सुना होगा, बड़ी इंपॉर्टेंट बॉक्सर रही हैं, ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड भी जीता इन्होंने। अब इसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, बना दिया गया है नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की, अभी रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर बनी है। ओके, नेक्स्ट बात करता हूं, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने 21 आइलैंड्स जो अंडमान निकोबार के हैं उनका नाम चेंज कर दिया है और किसके नाम पर रख दिया है? जो परमवीर चक्र अवार्डी थे उनके नाम पर नाम रख दिया गया है। जैसे आपने विक्रम बत्रा का नाम सुना होगा, उनके नाम पर भी आइलैंड रख दिया गया है। तो परमवीर चक्र के नाम पर जो रहे हैं रिमेंबर, उनके नाम पर आइलैंड्स के नाम रखे गए हैं, जो कि बहुत अच्छा स्टेप है। इंडिया बांग्लादेश अपनी फ्रेंडशिप पाइपलाइन बना रही है डीजल को सप्लाई करने के लिए। तो पूछा जा सकता है ये पाइपलाइन जो है डीजल को सप्लाई करने के लिए विच टू कंट्रीज के बीच में है, तो आंसर है India and Bangladesh. Okay, next याद रखिएगा शांति कुमार, शांति कुमार ये कौन है? She has been appointed as first women chief secretary of Telangana. पूछा सकता है तेलंगाना में क्वेश्चन पूछा सकता है, और भी कहीं पूछा सकता है कि वुमेन, पहली वुमेन चीफ सेक्रेटरी किस स्टेट के भी रिसेंटली बनी है, वो है तेलंगाना। ओके, अब जाते जाते जनवरी मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट डेज होते हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि फर्स्ट जैन डीआरडीओ डे हम सेलिब्रेट करते हैं, fourth Jan world barley day, sixteen Jan startup day remember, twenty third Jan Parakram Diwas, याद रखिए नेताजी सुभाष चंद्र के बर्थडे पर, twenty fourth Jan national girl child day, okay, और ट्वेंटी फोर्थ जैन को ही हम सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल एजुकेशन डे। इस बार की जो थीम थी वो थी to invest in people prioritise education, इस बार की थीम थी। कंफ्यूज मत होइएगा, एक इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी है, एक नेशनल एजुकेशन डे भी है, और नेशनल एजुकेशन डे हम इलेवेंथ नवंबर को सेलिब्रेट करते हैं, सो डोंट गेट कंफ्यूज, इसलिए मैंने बता दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, twenty fifth Jan national tourism day, और नेशनल टूरिज्म डे है, ऐसे ही twenty seven September world tourism day भी है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। थर्टी एट जैन शहीद दिवस, जिसको हम मार्टर्स डे भी कहते हैं। ओके, आगे अगर मैं डेज की बात करूँ तो एक इंपॉर्टेंट डे था प्रवासी भारतीय दिवस, जिसको हम नाइन्थ जैन को सेलिब्रेट करते हैं। इसकी थीम बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस इवेंट को मैंने अटेंड किया था, इंदौर में हुआ था इस बार। थीम जो थी वो diaspora reliable partners for India progress in Amrit Kaal, remember. और इस बार मैंने बताया आपको इंदौर मध्य प्रदेश में सबमिट हुई, रिमेंबर प्रवासी भारतीय दिवस सेलिब्रेट किया गया, तो सेवनटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस था। और इसमें ट्वेंटी सेवन लोगों को याद रखिएगा अवार्ड्स भी दिए गए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कितने लोग को सम्मान अवार्ड्स दिए गए बाय प्रेसिडेंट, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। प्राइम मिनिस्टर मोदी, प्रेसिडेंट खुद यहाँ पर आए थे। और इसके जो चीफ गेस्ट थे वो थे मोहम्मद इरफान अली, जो कि गुयाना के प्रेसिडेंट है, वो इस बार के चीफ गेस्ट थे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट डे था, ठीक है। ऐसे ही याद रखिए वर्ल्ड हिंदी डे टेंथ जैन को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम थी Hindi traditional knowledge to artificial intelligence. Remember, confuse नहीं होना है फोर्टीन सितंबर से, जहां पर हम नेशनल हिंदी डे बनाते हैं, तो वर्ल्ड हिंदी डे और नेशनल हिंदी डे में कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसे national youth day twelfth Jan celebrate करते हैं। थीम थी विकसित युवा विकसित भारत, रिमेंबर। और बर्थ एनिवर्सरी स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे मनाते हैं। ऐसे इंटरनेशनल यूथ डे है वो है बारह अगस्त को, तो don't get confuse again national और इंटरनेशनल में। नेक्स्ट है fifteenth Jan Indian army day celebrate करते हैं। इस बार इंपॉर्टेंट क्यों रहा? क्योंकि ये जो आर्मी डे था ना वो सेवेंटी फिफ्थ आर्मी डे था, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए था कि पहली बार आर्मी डे हम दिल्ली से बाहर सेलिब्रेट कर रहे थे और सेलिब्रेट होता बेंगलुरु में, रिमेंबर। तो फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा था। आपको पता होगा आर्मी चीफ जो है वो है मनोज पांडे, ओके। तो ये सारे डेज आपको याद रखना है। जैसे कि मैंने बताया national disaster response force NDRF rising day, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, नाइनटीन्थ जैन को हम सेलिब्रेट करते हैं, ओके। और वोटर्स डे ट्वेंटी फिफ्थ जैन को सेलिब्रेट करते हैं। इस बार की थीम थी to invest in people, prioritise education, okay. तो ये जो थी सारी जो मैंने आपको current affairs थी मैंने सारी आपको बता दी। आई होप आपको ये मेहनत अच्छी लगी होगी, बहुत मेहनत करके इसको बनाया गया है, बहुत टाइम लगता है यार इस पीपीटी को बनाने में। सो, आपको अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। प्लस अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं आप हमारे चैनल की तरफ, तो आप फ्री हैं, आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। आप एक रुपये से लेके जो भी आप कंट्रीब्यूट करना चाहें आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। नंबर्स यहाँ पर मेंशन है, नंबर आप डाउनलोड करके देख के क्यू आर स्कैन कोड को आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अपने according. If you want to contribute to our, मतलब जो हम ये फ्री प्रोवाइड कर रहे हैं इस पर आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ओके। प्लस अगर लेकिन आपको नोट्स परचेज करने हैं, ओके, तो हमारे हैंड रिटन नोट्स है, मैं फिर से बता दूं, जैसे मैं आपको कुछ सैंपल दिखा रहा हूं, ठीक है, हैंड रिटन नोट्स है। ये नोट्स अगर आपको मिल जाएंगे तो स्टडीज़ के साथ ये नोट्स आपको एकदम क्विक रिवीजन करने में बहुत हेल्प करेंगे। हर सब्जेक्ट्स के अवेलेबल हों, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, हर सब्जेक्ट से हमारे नोट्स अवेलेबल हैं। तो आप ऑर्डर कर सकते हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं, घर तक पहुंच जाएंगे। और अगर आपको हमारे कोर्सेज चाहिए हो, रिमेंबर ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सब पढ़ना हो आपको, तो एक बार ऐप को डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देवाशीष क्लासेस, आपको पता है। यूपीएससी का एग्जाम आ गया, आपको पता है बहुत कम टाइम बचा है, क्रैश कोर्स ज्वाइन करिए, हमारे क्रैश कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। मैं पर्सनली गाइड भी करूंगा कि किस तरह आप तीन महीने में आप यूपीएससी के प्रीलिम्स को क्रैक कर सकते हैं, ओके।
सो, यहाँ पर हमारा Lecture कंप्लीट होता है। आई होप ये Lecture थोड़ा बड़ा था, बट आपको पता होगा पूरे जनवरी मंथ की इंपॉर्टेंट current affairs बनाने में टाइम लगता है। और अगर आपको हमारा इनिशिएटिव पसंद आ रहा हो, मेहनत पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाओ, कमेंट भी करो, आप कमेंट करते हो, अप्रिसिएशन करते हो, that is a good thing जो हमें अच्छी लगती है। और वीडियो को आप शेयर भी करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, जिसमें हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, जिससे हमको मोटिवेशन मिलेगा और हम और वीडियोस आपके सामने बना के लाएंगे। ओके, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। कुछ लोग चाह रहे होंगे इसकी PDF कहाँ मिलेगी, फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगी। ओके, तो आप टेलीग्राम से जाकर हमारे PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.